नमश्कार आप देखे रहें, DS4 मैं हूँ आपके साथ दफीसा एक तरफ राहूल गांदी की दो साल की सजा खोलेकर चर्चा हैं राहूल गांदी की मुश्किलों पर सवाल हैं तो दूसी तरफ कॉंग्रेस पार्टी का राहूल गांदी की समर्थन में सत्य गरह सत्य गरह राहूल गांदी की सदस्यता चली गई और दो साल की सजा बरकरार रही ऐसे में बातचीत करते हैं सुरेंदर चोहान जी हमाई साथ हैं सुप्रीम कोड के जाने माने अधिवक्ता हैं तमाम मुद्वों पर चर्चा करते रहें लेकिन आज राहूल गांदी की मामले में बर चर्चा करते हैं क्योंकि जल्द ही राहूल गांदी का मानहनी मामला जिसमें उनको दो साल की सजा मिली है वे सुप्रीम कोड जाने वाला है तो बातचीत करते हैं सस्वागत है आपका मारे चैनल पे क्यो क्योंकि राजिनीती से कनों फाल के तना काम करना है प्रजनी toute साफसitely चैर्यर में निसकीण के केस दो साल की सगा होते नहीं देख है तो यह अनूत fish fly इंसे हैं उनके सामने चाजशीट में और जो उन्होंने एक सारा जो चार्शीर केते हैं जो कंप्लेंट केस था है कंप्लेंट केस में क्या-क्या उन्होंने विटने अग्जामीन किया है तो मुझे पहली पर्थम दस्ट्रा से ही राजनेती की रूप लग रहा है कि राहुल गांदी एक ऐसी आवाज है उसको दबाया जाए और दबाने के लिए कुछ ना कुछ प्रेरना कहीं से आई है नहीं तो दो साल की सजा का मुगदमा नहीं है लिएंसर कालून सजा सुना रहा है दो साल की इसमें दिक्कत क्या इसमें आपत्ती क्यों हमें आपती नहीं है किसी को भी आपती नहीं है आपती होता है कि नियाए दिखे हो रहा है नियाए होता है ना नियाए दिखना भी चाहिए कि नियाए हो रहा है अगर किसी आदमी को हमने किसी की हत्या हुई है और उसको फासी लगा दी जाए तो पता लगता है कि भाई हत्या किसी ने की है तो उसको फासी मिल गी है और किसी आदमी ने अगर किसी को डिफेम किया है तो किसी का जो पैरलल जो एक्वल बेरियन जिसको कहते हैं तो दिखना चाहिए कि भाई अकर किसी ने किसी को गाली दी है तो गाली देने का मतलब आप उसको फासी नहीं लगा देंगे कानून में भी अलग अलग सजा की प्रावदान है न तो प्रावदान में वो एक तो होता है कि दो साल तक की सजा or shall not be less than two year तो defamation के case में shall not be less than two year नहीं है तो defamation के case में दो साल तक की सजा दी जा सकती है तो ज़साब ने क्या निरने लिया वो तो उनका विवेक जानता है पर बहराल अभी coming back की दो साल की सजा हुई है उनकी सिदस्थिता भी चली गई है और हाई कोड ने भी उनकी जो conviction को stay नहीं किया है तो conviction को stay ना करने से क्या हुआ है कि बात वहीं की वहीं खड़ी है कि उनकी sentence suspend है और conviction अभी बरकरार है तो इसलिए conviction को stay कराना जरूरी है और नहीं तो उसका जो भी outcome आएगा जो आपील की है session court में तो उसका जो भी आपना outcome आएगा उस सामने दिखेगा अगर conviction को stay करा देते हैं तो राहुल गांदी जी की सदस्ताब हाल हो सकती है तो इसमें राजनितिक मापदन दग रहा है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रेरना है जीस प्रेरना के चलते यह काम नहीं हो रहा है नहीं तो नवजो सिंग सिदू थे उनकी भी conviction को काके ते suspend किया था स्टे कर दिया था तो ऐसा नहीं है की precedence नहीं है precedence है मामले की गहराई को देखा जाता है कि कितना heinous crime है तो आपकी आदत है कही ना कहीं आप एक समाज को या एक वर्ग को टागेट करते हैं, आप माधरनी हाई कोड में जजिस साब ने जो टिपनी किया है, उस पर जादा अपना विचार नहीं रखोंगा, वो उन्होंने अपने विजडम में जो किया है, वो देश का कानून नहीं ह उसको कानून में कहते हैं, उसको कानून में कहते हैं, उसको कानून नहीं माना जा सकता है, तो अगर राहुल गांदी कोई क्रिमिनल नहीं है, राहुल गांदी को आप कहने हैं कि दस केस चल रहे हैं, दस केस की ग्रेविटी क्या है, उसकी सेंस्टिविटी क्या है, वो आप लिए लिए गोडे जो हैं, सबको एक लयन में नहीं हाखा जा सकता, तो ऐसे में आपको देखना है कि राहूल गांदी जी के ऊपर क्या चीज है उनके 10 केस कॉन्-कॉन्से है वो आपने मापना है, आपने यह नहीं कहाना हैs पर दस केस आप के ओपर चल रहे हैं, इतने बड़े बड़े ड़केत हैं, उनका समझ में आता है, अगर माफी मांग लेते तो यह मामलत ना बढ़ता, सजा भी ना होती दो साल की, नहीं, एक आदमी ने कहा है, राहूल जी ने कहा, अगर कि माफी नहीं मांगोंगा, इसका मतल सजा का मुकदमा है, और आपने सजा दे दिये, तो फिर किस बात की माफी, या तो आप कह दे, आपनी जज्मेंट में भी अबजर्ब कर लेती हैं, या आप इनको, मैं आपको सजा को एक्विटल कर रहा हूं पर आप इन से सौरी बोल दे, ऐसा तो और नहीं है ना, तो माफ अब नहीं हैं, तो आप किसी वर्ग को टार्गेट नहीं का सकते, उन्होंने निरव मोधी इनकी बात की, लालित मोधी इनकी बात की है, उन्होंने कोई प्रायमिस्टर की बात नहीं की, परधान मंद्री जैम्ञी मोधी उनक Ind only LALIT मोधी और मेहल चोक्षीन के बारे में बात किया था तो ऐसे में उन்हों ने किसी की भावनाओं को ठेश नहीं पहुचाए कि किसी वर्क को या मोधी कम्मुनीटी को उन्दे होल उन्होंने चोर कहा हूँ ऐसा मैं आप से समझना चाहूंगी कि कानून मानहानी मामले में क्या कहता है क्या कानून इसी तरी किसे काम करता है आम तोर पर जो हम राहुल गांदी वाले मामले में देख रहे हैं क्या इसी तरी किसे दो साल की सजा सुनाई जाती है नहीं पहली बार मैंने आपको पहले बता है न ने कितनी बार माफी मांगी डेफेमेशन के केस में, तो अरुण जेट लिजी ने भी उनके ओपर किया था, कपेल सेबल ने भी किया था, तो मुकद में चलते रहते हैं, उनमें आपस में समझोते हो जाते हैं, पर राहुल जी के मामले में, राहुल जी के मामले में ऐसा कुछ नहीं था, complainant जो है इस case में बड़ी interesting बात हमने सामने आई, कि complainant खुद अपना high court में मामला stay करा रहा है कि इसको रोग दिया जाए, इसका मतलब motivated चीज है, complainant कभी भी अपने cases को stay नहीं कराते हैं complainant का case होगा कानून की प्रक्रिया में उस समय हाई को तेक अप किया गया मुझे इसका इलम नहीं है, मैं उसकी जानकारी अपनी अपनी बड़ाना चाहूँगा और मैं उस केस को देखुगा कि ऐसा क्यों हुआ complainant ने, इसका मतलब सब चीज़े मोटिवेटिड है और कहीं न कहीं ये राजनीती से प्रेरित है और ये target की गई है राहूल गांदी जी को आवाज को दबाने के लिए सर्जी सरीकिसे Congress Party भी आरोप लगा रहे है इस point को उठा रहे है कि ये सब कुछ राजनीती से प्रेरित है तो क्या बदले की भावना इसके भीतर है क्या राहूल गांदी जिस तरीके से एक बार एक वार केंदर सर्कार पर कर रहे है तो क्या वो पूरी राजनीती इसमें छुपी हुए है देखो राजनीती है कि जो सरकार है भारत सरकार उसे अच्छी तेरे पता है कि उनको इस देश में कोई टकर दे रहा है और कोई निर्भूइक रूप से बात कर रहा है तो एक इस अक्ष है जिसका नाम है राहुल गांदी जो डरा भी नहीं कि चार हजार किलोमेटर पैदल चलके उसने कन्य कुमारी से कश्मीर तक बता दिया कि मैं इस देश की आवाम के लिए लड़ता रहूँगा और उनकी आवाज को उठाता रहूँगा और उन्होंने इसलिए लोकसभा में भी आवाज उठाई कि आपका रिष्टा क्या है बीस अजार करोड का अगर अगर प्रधानमंत्री मोधी जी अगर इतने आश्वस्त हैं कि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया हुआ तो लोकसभा में सभी संससदस्यों को अधिकार है कि वो जानकारी प्राप्ट कर सके सरकार से कि यह बीस अजार करोड रुपया यह कोई भी पैसा कहा गया है और आप कोई जवाबी नहीं देते हैं आप एक प्रेस कांफेंस में नहीं देते हैं तो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं गलत है और वो देख रहे हैं सरकार चाहती कि यह आदमी ज़्यादा बोल रहा है तो इसकी आवाज को बंद किया जाए तो बंद करने की आवाज की प्रेलना को ही देखते हुए यह सारी जो चीजे हो रही है तमाम इस सब वहीं रिवाल्व कर रहे है कि राहुल गांदी को टार्गेट किया जाए राहुल गांदी को चुप करा दो तो सारे देश में और जो नहीता है सब चुप हो जाएंगे तो ऐसा नहीं है राहूल गांदी उनकी आवाज को उसके कोई नहीं दबा सकता वो निर्भीक आदमी है वो सच्चा आदमी है और वो फरिष्टे की तरह काम कर रहा है इस देश में और मुझे नहीं लगता कि भारत सरकार और भारती जनता पार्टी की इतनी ताकत है कि राहूल गांदी की आवाज को बंद कर सके अहिंकारी है राहूल गांदी माफी मांग लेनी चाहिए अब बेचारा पॉलिटिक्स करेगी कॉंग्रेस इस तदीकी के बयान जब बीजेपी दे रही है तब आपके मन में क्या चल रहा है लॉयर के तौर पर बोल रहा है फिर नागरिक के तौर पर पूछ लूँ नागरि भी वादे होते हैं जुमला चोड़ देते हैं तो राहूल जी के लिए वो यही बात करना चाह रहे हैं कि कोई ना कोई शकुफता चोड़ दो राहूल जी बेचारे नहीं हैं बेचारा वो होता है जो करते हैं असहाय हो राहूल जी असहाय नहीं राहूल जी के साथ देश के के साथ रहूल गांदी जी के साथ और देश की आवाज बनकर रहूल गांदी जी आज एक जुट होकर देश में जो डर का वाता वरणेनों ने पेदा किया है उसको तोड़ते जा रहे हैं और डे बाई-डे उनकी लोगपरिता बढ़ती जा रही है और मुझे नहीं रखता कि राहुल गांदी को अब कोई रोक सकेगा मैं लगातार वकीलों से मिल्डियों में एक सवाल जरूर लेती हूँ कि अब सुप्रीम कोट में पूरा मामला जाएगा तो वो किस तरीके से संग्यान लेगा क्या राहुल गांदी की सदस्यता बहाल होगी क्या वो 24 का चुनाव लड़ पाएंगे जो बेहदा हैं में सब के लिए और साथ ही क्या राहुल गांदी जेल भी जा सकते हैं क्योंकि लगातार सजा बरकरार है देखिए जो सुप्रीम कोट में सारे देश की निगाएं हैं सुप्रीम कोट से हमें उमीद भी है कि शायद कन्विक्शन को स्टे किया जाए और क्योंकि सुप्रीम कोट ने अभी भारस सरकार कुछ तमाचा मारा है जो उन्होंने इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टिवरेट बिश्रा का जो अपना उसका कारिकाल बढ़ाया था उसको रद कर दिया गया है तो सुप्रीम कोट से यह हम सब लोग आशा लगा के बैटे हैं कि यह जो कन्विक्शन है डिफिमेशन केस में यह प्रपोस्टेंट नहीं है प्रपोस्टेंट जुर्म के प्रपोस्टेंट नहीं है और ऐसे सूरत में इस conviction को stay किया जाए तो जो भी वकील लोग मैटर को take up कर रहे हैं आदर रेनी Supreme Court में तो वो ऐसी दलीले रखेंगे और हम भी उनको कुछ ना कुछ advice करते रहते हैं कहेंना कि वकीलों को साथ में जुड़े हुएं तो उनको कह सकते हैं कि ऐसी सूरत में ऐसा कुछ system लिया जाए और judgments के तोर पे कि conviction को stay किया जा सके जिससे की राहूल गांधी नी चुनाओ लड़ सके और राहूल ऐसा दिख रहा है जो लग भी रहा है कि Supreme Court में देश की लोगों की आस्ता है और Supreme Court शायद इस judgment को stay कर सके conviction को stay करेगी ऐसी मेरी उमीद है ऐसी मेरी मानना है